हेलो फ्रेंड्स, Alka's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ यह कटहल मसाला की रेसिपी। इसे Jackfruit भी बोलते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये इस मज़ेदार सब्जी को, कटहल मसाला की सब्जी। इसके लिए एक पैन में मैंने पानी को गर्म होने के लिए रखा है। ये पानी हल्का गुनगुना हो चुका है और अब मैं इसमें ये 500 ग्राम कटहल डाल रही हूँ। कटहल को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ मैं इसे पाँच से सात मिनट के लिए इसमें रखूँगी, जिससे जब हम फ्राई करें तो इसको पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगे, यानी ज़्यादा ऑयल इस्तेमाल ना हो। यह देखिए, कटहल अच्छे से बॉईल हो चुका है, जैसा हम चाहते थे बिल्कुल वैसा ही है। इसे एक छन्नी से छान कर कुछ देर के लिए रख दूँगी ताकि इसका पानी निकल जाए। यह देखिए, पानी बिल्कुल निकल चुका है और अब मैं इसको मैरिनेट करूँगी। कटहल को मैं मैरिनेट करके फ्राई करूँगी। इसके लिए मैंने दो बड़े चम्मच बेसन इसके ऊपर डाला है, एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट है, ये वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ स्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, और आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, और यह आधा चम्मच अमचूर पाउडर। इसे हम हाथों से अच्छे से मिला लेंगे ताकि बेसन अच्छे से पूरे कटहल पर कोट हो जाए। यह देखिए, बिल्कुल अच्छे से हो चुका है। इसे मैं पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। तेल गरम हो चुका है। अब मैं इसमें कटहल को फ्राई कर लूँगी। हमें कटहल लो टू मीडियम हीट पर फ्राई करना है। ज़्यादा तेज़ आंच पर एकदम से फ्राई करेंगे तो कटहल जल जाएगा। देखिए, कटहल बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अगर आप इसको ऐसे भी खाएंगे तो भी यह बहुत स्वादिष्ट लगता है। इसी तरह से मैं सारा कटहल फ्राई कर लूँगी। अब एक पैन में मैंने थोड़ा घी गरम किया है। ये मैंने ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल। इसमें मैंने डाला है आधा चम्मच जीरा। जीरा क्रैकल होने पर मैं इसमें डाला है ये आधा कप प्याज की पेस्ट है। इसे हमें अच्छे से भून लेना है।
दो से तीन मिनट के लिए हम इसे भूनेंगे। और अब इसमें मैं ये डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन, इसे मैंने दरदरा पीस लिया है। इसे भी हम अच्छे से भूनते जाएँगे। मसाले को जितना अच्छा भुना हो, सब्ज़ी उतनी ही स्वादिष्ट बनती है। मसा, ये प्याज और लहसुन पिस चुके हैं अच्छे से, भुन चुके हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक और ये एक बड़ा चम्मच मैंने किचन किंग मसाला लिया है, जो कि एमडीएच का लिया है। इन मसालों को हम एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये चार टमाटर की प्यूरी है। इसे भी हम अच्छे से जब तक यह ऑयल छोड़ने लगता है तब तक अच्छे से भूनेंगे। देखिए, मसाले में ऑयल छूटने लगा है और अच्छे से मसाला भून चुका है। इसमें मैं डाल रही हूँ ये चार हरी मिर्च जो मैंने स्लाइस कर ली हैं। मैं इसमें आधा कप पानी डाल रही हूँ और इसको ढक कर रख दूँगी थोड़ी देर के लिए पकने के लिए, ताकि मसाला और अच्छे से भुन जाए। ये देखिए, मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच कसूरी मेथी है, हाथ से क्रश करके। कसूरी मेथी को हमेशा क्रश करके ही डालें हाथ से। अब इसमें मैं कटहल डाल दूँगी। मैंने एक साथ सारा कटहल नहीं डाला है, कुछ कटहल मैंने रख लिया है, जिसे मैं नेक्स्ट टाइम यूज़ कर लूँगी। थोड़ा मैंने हरा धनिया कटा हुआ डाला है। इसको भी हम तीन से चार मिनट के लिए ढक कर रखेंगे ताकि मसाले और कटहल अच्छे से मिक्स हो जाए, मसालों का पूरा फ्लेवर कटहल के अंदर चला जाए। यह देखिए।
कटहल की सब्ज़ी को हम पूड़ी, चावल या चपाती के साथ खा सकते हैं। इसमें मैंने डाला है आधा चम्मच गरम मसाला और इसे भी अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। इसे मैं एक कढ़ाई में, जिसमें मुझे परोसना है, मैं निकाल लूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने कमेंट्स देना मत भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.